तो ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए नीचे आप सभी को रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करके जो है आप हमारे चैनल के साथ बड़े आराम से जुड़ सकते हैं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि आप अपने लैपटॉप से अपने पेन ड्राइव में जो है कोई भी फ़ोटो या कोई भी फ़ाइल कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आप अपने पेन ड्राइव से अपने लैपटॉप में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और अपने लैपटॉप से अपने पेन ड्राइव में भी जो है कोई भी फ़ोटो, वीडियो, गाना जो है आप सेंड कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो कैसे किया जाता है इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको जो है अपने पेन ड्राइव को अपने लैपटॉप में कनेक्ट करना पड़ेगा। हमारा जो यूएसबी पोर्ट है उसमें जो है इसको हमारे यूएसबी पेन ड्राइव को लगाना पड़ेगा। तो चलिए जो मैं लगा देता हूँ। यहाँ पे जो हमारा यूएसबी पोर्ट दिखाई दे रहा है नीचे की तरफ, इसको जो है हम लगा देते हैं। अब लगाते ही जो है यहाँ पे लैपटॉप में नोटिफिकेशन आ चुका है कि हमारी जो यूएसबी ड्राइव है वो कनेक्ट हो चुकी है हमारे लैपटॉप से। अब दोस्तों आपको करना क्या रहता है कि आपको जो है अपने लैपटॉप में फ़ाइल एक्सप्लोरर एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब उस एप्लीकेशन को कैसे आप ओपन कर सकते हैं, तो उसके लिए जो है आपको करना क्या है कि सिंपल अपने लैपटॉप में जो है यहाँ पे विंडो वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये जो है आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये वाले ऑप्शन पे जो है आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे तो सभी एप्लीकेशन जो है आपके लैपटॉप पे दिखाई देना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे जो है आप सभी को सर्च करना है। सर्च करने के लिए जो है आप कीबोर्ड की मदद ले सकते हैं। अभी हमारा जो लैपटॉप का कीबोर्ड है वो ख़राब हो चुका है, तो यहाँ पे जो है हमने एक अलग से कीबोर्ड अपने लैपटॉप में लगाया हुआ है। तो इसी की मदद से जो है हम यहाँ पे फ़ाइल एक्सप्लोरर को जो है सर्च करने वाले हैं। तो आपको लिखना क्या है, जैसे ही आप यहाँ पे एक बार फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पे विंडो की पे ओपन करेंगे ना तो ये कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। फिर उसके बाद जो है आपको लिखना है एफ I L E, इतना टाइप करेंगे ना तो आपके लैपटॉप के स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि फ़ाइल एक्सप्लोरर जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इसको चलिए जो हम ओपन कर लेते हैं। अब ओपन होने के बाद जो ये एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से आपके लैपटॉप के स्क्रीन पे ओपन हो जाएगा। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ना, जैसे हमारे मोबाइल में फ़ाइल मैनेजर रहता है, उसी प्रकार से जो है लैपटॉप का ये फ़ाइल मैनेजर है। इसको फ़ाइल एक्सप्लोरर एप्लीकेशन बोलते हैं। इसमें जो है सभी प्रकार की फ़ोटो, वीडियो, फ़ाइल जो है इसी में जो है पड़ी रहती हैं, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है कि अपने लैपटॉप में जो है ना ये वाली लाइन में एकदम लास्ट में किनारे की तरफ यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि आपको जो ढूंढना है दिस पीसी का ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन तो हमको जो है मिल चुका है। तो हम जो है यहाँ पे ये देखिए दिस पीसी का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो फाइल एक्सप्लोरर के होम पेज पे जो है आप आ जाएंगे। अब यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि हमारी जो ड्राइव दिखाई दे रही है सी ड्राइव, ये ई ड्राइव है और हमारी जो यूएसबी ड्राइव है वो यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये देखिए लिखा है यूएसबी ड्राइव जी, ठीक। यहाँ पे थोड़ी सी जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। यूएसबी ड्राइव जी ये कितने जीबी की है, सोलह जीबी यानी कि पंद्रह जीबी के आसपास यहाँ पे है, ठीक है। तो इसी ड्राइव में जो है हम अपना फ़ोटो फाइल जो है भेजने वाले हैं। तो भेजने के लिए करना क्या है कि सबसे पहले जो है आपको अपने लैपटॉप से जिस फाइल को भेजना है उसको जो है आपको कॉपी करना पड़ेगा। तो चलिए जो है हम कॉपी कर लेते हैं। हमारा जो लैपटॉप में डेस्कटॉप में कुछ फाइलें पड़ी हैं, फ़ोटो पड़ी हैं, इसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि तेरह तीन दो हज़ार इक्कीस की जो फाइलें हैं, फ़ोटो इसमें है, तो इसको जो है हम कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के लिए करना क्या है कि यहाँ पे जो है आप सभी को सेलेक्ट कर लेना है सबसे पहले इस फोल्डर को। और सेलेक्ट करने के लिए क्या करना रहता है कि कर्सर को लेकर जाना है यहाँ पे, और ले जाने के बाद जो है आपको यहाँ पे ट्रैक पैड पे जो है एक बार अगर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट होने के बाद जो है आपको कॉपी करने के लिए क्या करना है, अपने यहाँ पे अपने कीबोर्ड में कंट्रोल और प्लस सी ये वाला जो है ऑप्शन आपको दबाना पड़ेगा। जैसे दबाएंगे तो ये जो फाइल है हमारी ये कॉपी हो चुकी है। अगर आप ऐसे कॉपी नहीं कर पाते हैं तो आपको जो है अपने ट्रैक पैड में या अपने माउस में यहाँ पे जो है राइट क्लिक का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद जो है आप सभी को यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो जैसे ही राइट क्लिक पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे जो है आप सभी को ऑप्शन आ जाते हैं बहुत सारे। तो यहाँ पे जो है आपको कॉपी का भी जो है ऑप्शन देखने को मिलेगा। सेलेक्ट करने के लिए जो है आपको अपने माउस से या अपने ट्रैक पैड से जो है यहाँ पे कॉपी वाले ऑप्शन को जो है सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो ये फोल्डर जो है हमारा कॉपी हो चुका है। अब इसको जो है हमको अपने पेन ड्राइव में ट्रांसफ़र करना है। तो ट्रांसफ़र करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको फिर से दिस पीसी वाला जो ऑप्शन है उस पर चले जाना है। तो चलिए जो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि होम पेज आ चुका है। अब उसके बाद जो है आपको जाना है यहाँ पे यूएसबी ड्राइव जी पे, यहाँ पे डबल क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ये जो फोल्डर है यूएसबी का जो फाइल है वो ओपन हो जाएगी। और ओपन होने के बाद जो है आप सभी को इसमें पेस्ट करने के लिए क्या करना रहता है कि यहाँ पे जो है आप सभी को ट्रैक पैड में ये वाली जो राइट बटन है उस पर क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, ठीक है। कर्सर के पास देख सकते हैं आप कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं। तो इसके लिए जो है हमको यहाँ पे आना पड़ेगा, कर्सर को लेके आना है और फिर यहाँ पर आने के बाद जो है आप सभी को यहाँ पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे पेस्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए पेस्ट का, इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे क्लिक करेंगे तो हमारी जो फाइल है वो ट्रांसफ़र होना शुरू हो चुकी है। ये देख सकते हैं कि ये जो है ट्रांसफ़र हो रही है। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आप अपने लैपटॉप से अपने पेन ड्राइव में जो है कोई भी फ़ोटो या फाइल जो है ट्रांसफ़र कर सकते हैं, भेज सकते हैं। वीडियो केवल इतनी थी। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। फ़ाइल ट्रांसफ़र होने में जो थोड़ी सा टाइम लगेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।